नमस्कार दोस्तों, मैं डॉक्टर निखिल, आप सभी का बहुत बहुत स्वागत है मेरे यूट्यूब चैनल पे। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम आपसे बात करने वाले हैं बहुत ही इंपॉर्टेंट टॉपिक। यह जो प्रॉब्लम है पुरुषों में सबसे ज्यादा देखने को मिलती है। व्यक्ति इस बीमारी से काफी लंबे समय से परेशान रहता है, कई तरह की होम्योपैथिक मेडिसिन यूज करता है, पर रिजल्ट्स बिल्कुल भी देखने को नहीं मिलते हैं, जिसका नाम है दोस्तों Gynecomastia, जिसे मैन बूब्स के नाम से भी जाना जाता है। इसमें रिजल्ट्स इसलिए व्यक्ति में देखने को नहीं मिलते, यह प्रॉब्लम्स व्यक्ति की इसीलिए ठीक नहीं होती क्योंकि होम्योपैथिक मेडिसिन का जो डोज होता है, मेडिसिन का जो रिपीटेशन होता है, वह बहुत ही ज्यादा मायने रखता है। इसमें लैक ऑफ नॉलेज की वजह से, कम जानकारी होने की वजह से व्यक्ति मेडिसिन प्रॉपर तरीका से नहीं ले पाता है। कुछ इसमें परहेज होते हैं, वह परहेज प्रॉपर तरीका से नहीं कर पाता है, तो मैन बूब्स की जो पेशेंट्स की प्रॉब्लम है वह बिल्कुल भी ठीक नहीं होती। आज की इस वीडियो में मैं आपको टॉप फाइव ऐसी होम्योपैथिक मेडिसिन की जानकारी देने जा रहा हूं जिसका यूज मैन बूब्स में किया जाता है। व्यक्ति में कई तरह की ऐसी डिजीजें होती है, कई तरह के हार्मोनल इनबैलेंस हो जाते हैं, कई तरह के कारण ऐसे होते हैं जिसके कारण व्यक्ति में रिजल्ट्स देखने को नहीं मिलते हैं। आज की इस वीडियो में जो टॉप फाइव होम्योपैथिक मेडिसिन की जानकारी देने वाला हूं, इसे प्रॉपर तरीका से यदि आपको मैन बूब्स की प्रॉब्लम है तो इस वीडियो को आप अंदर देखें, मेडिसिन को प्रॉपर तरीका से समझें और मेडिसिन का जो डोज है प्रॉपर तरीका से लें तो आपकी प्रॉब्लम जो है मैन बूब्स की पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। तो चलिए देर ना करते हुए इस वीडियो को शुरू करते हैं। दोस्तों, बात करेंगे मैन बूब्स के बारे में, Gynecomastia के प्रॉब्लम्स के बारे में। दोस्तों, यहाँ जनरली मेंस में यह प्रॉब्लम्स देखने को मिलती है। इसके यदि कारण को हम समझें तो इसके पीछे कोई भी कारण अभी तक स्पष्ट नहीं हुआ है कि किन कारणों की वजह से यह प्रॉब्लम्स हो जाती है, पर यह हार्मोनल इनबैलेंस के कारण 90% केसेस हमें देखने को मिलते हैं। यह ईस्ट्रोजन हार्मोन्स जो होता है सबसे ज्यादा इंक्रीज हो जाता है उस व्यक्ति में जिसमें Gynecomastia की प्रॉब्लम्स होती है, और टेस्टोस्टेरोन जो लेवल होता है व्यक्ति में कम हो जाता है। ईस्ट्रोजन हार्मोन्स जो होता है लेडीज में सबसे ज्यादा पाया जाता है और टेस्टोस्टेरोन जो लेवल होता है वह जेंट्स में पाया जाता है। तो यह जेंट्स का जो हार्मोन्स है, टेस्टोस्टेरोन लेवल जो है व्यक्ति में कम हो जाता है, इसलिए व्यक्ति को Gynecomastia की प्रॉब्लम्स होती है। नेक्स्ट कारण को यदि हम समझे तो जेनेटिक हिस्ट्री इसमें सबसे ज्यादा हमें देखने को मिलती है। यदि परिवार में, एक फैमिली में किसी को व्यक्ति को यदि Gynecomastia है तो आपके होने के चांसेस सबसे ज्यादा हमें देखने को मिलते हैं। नेक्स्ट कॉज की यदि हम बात करें तो जिन पेशेंटों को एंजाइटी बहुत ही ज्यादा रहती है, टेंशन बहुत ज्यादा लेते हैं, तो उसके कारण भी व्यक्ति में Gynecomastia हमें देखने को मिलता है। और भी कई कारण होते हैं इसमें जो स्पष्ट अभी तक नहीं हुए हैं। जो मेन कारण है मैंने आपको स्पष्ट कर दिए हैं कि इन कारणों की वजह से यह प्रॉब्लम्स होती है।
आप समझ सकते हैं, मैं पिक्चर लगा देता हूं, आप देख लीजिए। यह देखने में काफी अच्छा नहीं लगता है। जिन व्यक्ति को Gynecomastia होता है वह हमेशा शर्मिंदगी का शिकार रहता है और टी शर्ट कभी भी वह पहनता नहीं है और हमेशा शर्ट पहनते रहता है और कई तरह के विचार उनके मन में आते रहते हैं। तो उन्हें बिल्कुल भी चिंता करने की आवश्यकता नहीं है, ना ही उन्हें operation करवाने की आवश्यकता है। मेडिसिन से यह प्रॉब्लम्स ठीक हो जाएगी। कई बार यह देखा गया है कि जिन व्यक्ति को Gynecomastia है तो उनके मैन बूब्स में कई बार हल्का हल्का दर्द देखने को मिलता है। वहां पे लक्षण के लिए बात करें, हल्का हल्का दर्द देखने को मिलता है और वहां पे हार्डनेस भी देखने को मिलती है। यदि वहां पे हार्डनेस है, हल्का हल्का दर्द है, तो उसमें अलग मेडिसिन यूज की जाती है। यदि वहां पे हार्डनेस नहीं है, दर्द नहीं है, तो कुछ अलग मेडिसिन उसमें यूज की जाती है। इस विडियो के माध्यम से मेडिसिन में एक्सप्लेन करने जा रहा हूं। तो सीधे चलते हैं दोस्तों मेडिसिन की ओर। आपने थूजा का नाम सुना ही होगा, मैं थूजा आपको एक्सप्लेन करने वाला हूं, पर इसका dose बहुत ही ज्यादा मायने रखता है, क्योंकि यह जो प्रॉब्लम्स है समथिंग छह महीने से एक साल में आपकी ठीक होने वाली है। एक महीने में आपको पांच परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेंगे, दो महीने में दस परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेंगे और तीन महीने में सीधे पच्चीस परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेंगे। यदि आप मेडिसिन लेने का तरीका सही तरीके से समझ गए तो आप पेशेंट्स को क्योर कर सकते हैं, अपनी बीमारी को क्योर कर सकते हैं, अन्यथा आप सफर करते रहेंगे। इस विडियो को आप स्किप कर दीजिएगा, पूरा बिल्कुल भी ना देखें। यदि मेडिसिन डिसीज को क्योर करना चाहते हैं तो इस विडियो को अंत तक देखिएगा। बात करेंगे थूजा मेडिसिन की, तो कहीं भी यदि मैन बूब्स की नाम, मैन बूब्स का नाम आता है, यदि कहीं भी गठान हो जाती है, ओवरग्रोथ बॉडी में कहीं भी होने लगती है, तो थूजा का यूज उसमें किया जाता है। यह आपको अच्छी तरह से समझ लेना चाहिए। जब भी हम थूजा का यूज करते हैं तो थूजा वन एम पोटेंसी में मॉर्निंग में खाली पेट हमें लेना चाहिए। खाना खाने के आधा घंटे पहले या खाना खाने के आधा घंटे बाद भी इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। यदि हम मैन बूब्स के लिए इस मेडिसिन का यूज कर रहे हैं तो आप सुबह मॉर्निंग में चार बूंद, चार से पांच बूंद सीधे डायरेक्ट टंग dose आप इस मेडिसिन को लीजिएगा और इस मेडिसिन का रिपीटेशन आने वाले पंद्रह दिन में करिएगा और पंद्रह पंद्रह दिन के अंतराल में चार से पांच dose लेना है। ज्यादा प्रॉब्लम से तो पांच dose आप लेंगे पंद्रह पंद्रह दिन के गैप में, और यदि लंबे समय से यह प्रॉब्लम्स नहीं है तो चार dose लेके आपको यह मेडिसिन बंद कर देनी, इस बात का आपको विशेष ध्यान रखना है। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों कोनियम मैक। कोनियम मैक के बारे में भी आप जानते होंगे। कोनियम मैक उन व्यक्ति को लेना है, मैं विडियो के लास्ट में ड्रॉप भी बताऊंगा। कोनियम मैक उन व्यक्ति को लेना है जिनके गठानों में, जिनके मैन बुक्स में गठाने हो गई है, वहां पे हल्का हल्का सा सुई चुभने जैसा दर्द होता है, तो कोनियम मैक उन्हें यूज करनी है। कोनियम मैक उन्हें 200 पोटेंसी में यूज करनी है। रेगुलर कंटिन्यूअस मेडिसिन का यूज उनको तीन महीने तक करना है। जिन्हें सिस्ट की वहां पे प्रॉब्लम्स होने लगी है, मैन बुक्स में हल्के से गठान हो गई है, हल्का सा दर्द हो रहा है, तो रेगुलर तीन महीने तक लेंगे। तीन महीने के बाद इस मेडिसिन को बंद कर देना है। नेक्स्ट मेडिसिन लेके आनी है दोस्तों आपको कैल्केरिया कार्ब। जी हाँ, कैल्केरिया कार्ब हार्मोनल के इनबैलेंस को सुधारता है।
और जिन व्यक्ति को सिस्ट सिस्ट नहीं बनी हुई है, ओनली फॉर मैन बूब्स की प्रॉब्लम है, बहुत ज्यादा फैटी है, फैट होने के साथ साथ बॉडी में जो एग बहुत ज्यादा पसंद करते हैं, आलू की सब्जी बहुत ज्यादा पसंद करते हैं, जिन व्यक्ति को पसीना बहुत ज्यादा आता है, पसीने से हल्की सी खट्टी स्मेल सी बू आती है, तो उनके लिए कैल्केरिया कार्ब बहुत ही सूटेबल मेडिसिन होती है। उसमें भी सुई चुभने जैसा दर्द होता है, पर हार्डनेस उतनी अत्यधिक मात्रा में देखने को नहीं मिलती है जितनी हमें कोनियम मैक में देखने को मिल रही है। इन दो डिफरेंस करके आप मेडिसिन दो में से एक यूज कर सकते हैं। बात आती है डोज की कि कैल्केरिया कार्ब हम किस पोटेंसी में ले। बात करें दोस्तों कैल्केरिया कार्ब की, तो calcarea carb suitable long time में थर्टी पोटेंसी में हमें यूज करना है। मॉर्निंग में खाली पेट चार बूंद लेंगे और शाम को समथिंग छह से सात बजे के बीच में हमारी जीभ जो है साफ साफ रहनी चाहिए, इस बात का विशेष ध्यान रखना चाहिए और कुछ परहेज हमें अवश्य करने चाहिए। तो चार बूंद सुबह और चार बूंद शाम को कैल्केरिया कैल्केरिया कार्ब कंटिन्यू चार से पांच महीने तक थर्टी पोटेंसी में आप ले सकते हैं। हायर पोटेंसी में इस मेडिसिन का यूज नहीं करना चाहिए, इस बात का हमें विशेष ध्यान रखना चाहिए। नेक्स्ट मेडिसिन की यदि हम बात करें तो दोस्तों आती है टेस्टिस सिकाटी। टेस्टिस सिकाटी लो टेस्टोस्टेरोन लेवल को इंक्रीज करने के लिए इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। जैसे मैंने शुरुआत में आपको समझाया था कि यह हमारे टेस्टोस्टेरोन लेवल यदि बॉडी में कम हो जाता है तो यह प्रॉब्लम्स होती है। तो टेस्टोस्टेरोन को बूस्ट करने के लिए टेस्टिस सिकाटी टैबलेट्स फॉर्म में यूज की जाती है। थ्री एक्स में आपको लेके आना है, जर्मन कंपनी की आपको यूज करना है या डब्ल्यू एस I company की यूज कर सकते हैं। चार गोली सुबह, चार गोली दोपहर में, चार गोली रात में। मीठी गोली है, इसे आप चूस के खाइएगा, चूस के खाइएगा। रेगुलर कम से कम छह महीने तक इस मेडिसिन का यूज आप करते हैं तो टेस्टोस्टेरोन लेवल आपका बूस्ट हो जाएगा और जो आपको मैन बूब्स की आपकी प्रॉब्लम से बहुत धीरे धीरे करके ठीक हो जाएगी, आपको शर्मिंदगी का शिकार नहीं होना पड़ेगा। नेक्स्ट मेडिसिन आती है दोस्तों फाइटोलक्का डेकेंड्रा का मदर टिंचर। फाइटोलक्का डेकेंड्रा का मदर टिंचर आपको लेके आना है। एक कप पानी में पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात में। ठंडे पानी से भी सेवन कर सकते हैं या आप गुनगुने पानी के साथ भी इसका सेवन कर सकते हैं। यदि आप कहीं सफर में जा रहे हैं तो ठंडी पानी, ठंडा पानी का सेवन भी आप इसमें कर सकते हैं। पंद्रह बूंद सुबह, पंद्रह बूंद दोपहर में, पंद्रह बूंद रात में जो कंटिन्यू हम यूज करेंगे तो छह महीने से एक साल तक इस मदर टिंचर का यूज किया जा सकता है। इसका कोई भी साइड इफेक्ट्स नहीं है, इस बात का विशेष ध्यान रखना है। नेक्स्ट आता है दोस्तों डॉक्टर रेकबेक कंपनी का R19, जिसे आर उन्नीस के नाम से जाना जाता है। मैं पिक्चर लगा देता हूं, आप देख लीजिए। इसका यूज Gynecomastia में किया जाता है। कई पेशेंटों ने किया भी है और आगे भी करेंगे, क्योंकि इस ड्रॉप का यूज लॉन्ग टाइम तक छह महीने तक आपको करना है। छह से आठ महीने तक इस ड्रॉप का आप यूज कर सकते हैं। पोटेंसी जो मैंने आपको बताई है उसी पोटेंसी के फॉर्म में यूज आपको करना है। कुछ परहेज मैं अभी बताने जा रहा हूं, जो परहेज आपको करने हैं इसलिए आपको रिजल्ट्स नहीं मिल रहे हैं। पर इसका डोज यदि हम डोज की बात करें आर उन्नीस की, तो इसका डोज आपको एक कप पानी में पच्चीस बूंद सुबह, पच्चीस बूंद दोपहर में, पच्चीस बूंद रात में कंटिन्यू छह महीने तक आप यूज करेंगे तो हंड्रेड परसेंट रिजल्ट आपको देखने को मिलेंगे। बिना operation की यह प्रॉब्लम्स आपकी ठीक हो जाएगी।
नेक्स्ट मेडिसिन आती है पल्सेटिला। आप सोच रहे होंगे कि पल्सेटिला आपको सजेशन क्यों दिया जा रहा है। पल्सेटिला जो है काफी इफेक्टिव होम्योपैथिक मेडिसिन है और इसका यूज मेल्स एंड फीमेल्स दोनों में किया जाता है। जब कहां कहीं भी यदि सिस्ट का सिस्ट होने लगे, ओवर ग्रोथ बॉडी में कहीं भी होने लगे, तो उसमें इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। इस मेडिसिन का यूज ओनली आप 200 पोटेंसी में करना है, वीकली सप्ताह में एक बार लेना है, तीन महीने चार महीने तक रेगुलर सप्ताह में एक डोज 200 पोटेंसी का आप जरूर ले लीजिएगा, आपको 100 परसेंट रिजल्ट देखने को मिलेंगे पल्सेटिला के, क्योंकि पल्सेटिला काफी इफेक्टिव मेडिसिन है। लॉन्ग टाइम इस मेडिसिन का यूज किया जाता है। सप्ताह में वीकली आप इस मेडिसिन का सेवन करें, 100 परसेंट रिजल्ट आपको मिलेंगे। दोस्तों सीधे चलते हैं परहेज की ओर। चार बूंद सीधे डायरेक्ट टंग डोज पल्सेटिला आपको लेनी है। सीधे चलेंगे परहेज की ओर। तो हमने यहाँ कई बार देखा है, कई पेशेंटों में देखा है, कई व्यक्ति में हमने देखा है कि वहां उनको Gynecomastia की प्रॉब्लम से वह नॉन वेज का सेवन कर रहे हैं, क्योंकि यहाँ आप सिस्ट फैट की जो चर्बी है उसको आप डाइल्यूट कर रहे हैं, उसे कम कर रहे हैं और ऊपर से आप नॉनवेज ले रहे हैं तो रिजल्ट्स बिल्कुल भी नहीं मिलने वाले। तो जिन व्यक्ति को भी Gynecomastia की प्रॉब्लम है वह अंडे कभी भी नहीं खाएंगे, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। नॉन वेज का सेवन बिल्कुल भी नहीं करना है, इन दो चीजों का परहेज करना है। साथ ही साथ जब तक हम होम्योपैथिक मेडिसिन लेते हैं उन्हें अचार, खटाई, कच्ची प्याज, कच्चा लहसुन ये बिल्कुल भी नहीं खाना है, इस बात का उन्हें विशेष ध्यान रखना है। ये चीज का सेवन वो बिल्कुल भी नहीं करेंगे, इस बात का विशेष ध्यान रखेंगे। बाकी सारी चीजों का सेवन आप कर सकते हैं। यदि इस तरह से आप परहेज करते हैं तो आपकी प्रॉब्लम्स पूरी तरह से ठीक हो जाएगी। फिर भी कोई भी यदि आपको कंफ्यूजन है तो कमेंट में ना पूछें। लाइव क्लिनिक रात्रि नौ बजे मैं आता हूं, लाइव ज्वाइन कर लें, आपकी प्रॉब्लम का सॉल्यूशन वहां पे हो जाएगा। फिर भी यदि आपको किसी भी तरह की लॉन्ग टर्म डिजीज है, यदि ऑनलाइन कंसल्टेंसी लेना चाहते हैं तो डिस्क्रिप्शन बॉक्स के नीचे पूरी जानकारी दी गई है, स्क्रीन में व्हाट्सएप नंबर दे देता हूं, ऑनलाइन कंसल्टेंसी ले सकते हैं। दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही, फिर मिलेंगे नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत, वंदे मातरम।